Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। ऊपर के होंठ फड़कने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, पिछले वीडियोस में मैंने आपको महिलाओं और पुरुषों की आंखें फड़कने का और हाथों के फड़कने का मतलब बताया था। यदि वह वीडियोस आपको देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, यदि हम अंगों के फड़कने की बात करते हैं तो आज के दौर में सिर्फ इसे लोग अंधविश्वासी मानते हैं, परंतु यदि हम शास्त्रों की बात करें, खासतौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार मनुष्य का शरीर अत्यंत संवेदनशील माना जाता है। यदि आप अपने मन को केंद्रित एवं संयमित रखें तो जीवन में घटने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं का आभास आपके अंग आपको जरूर कराते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में अंगों के फड़कने का विस्तृत विवेचन किया गया है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको मनुष्य के ऊपर के होंठ फड़कने का मतलब बताऊंगी। तो आइए जानते हैं ऊपर के होंठ फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि आपका ऊपर वाला होंठ फड़क रहा है, यानी कि होंठ के ऊपरी भाग में फड़कन हो रही है, तो खुश हो जाइए, क्योंकि यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको मनचाही वस्तु की प्राप्ति हो सकती है, जिसका कि आपको बहुत दिनों से इंतजार है। इसके अलावा आपको स्वादिष्ट भोजन की भी प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, यदि आपका ऊपर वाला होंठ लगातार फड़क रहा है तो आपको अपने शत्रुओं से छुटकारा मिल सकता है, या तो आपकी शत्रुता समझौते में बदल सकती है। परंतु यदि आपके होंठ का बायां कोना फड़क रहा है तो यह शुभ नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपकी कोई प्रिय वस्तु खो सकती है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि आपके होंठ का दाहिना कोना फड़कता है तो भी यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आपको अपने ही मित्रों की तरफ से धन लाभ के योग बन सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के होठों के फड़कने का क्या मतलब होता है। विज्ञान के अनुसार मनुष्य के होठों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो होठों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है, परंतु यदि शास्त्रों की माने तो व्यक्ति के होठों का फड़कना अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए है, जो कि समय-समय पर व्यक्ति को भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराता रहता है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की दी गई जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।